नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम पादपों में आकारिकी विविधता के अंतर्गत अपने चौथे वीडियो में दुर्बल तनों की प्रकृति के आधार पर विविधता के बारे में अध्ययन करेंगे। दुर्बल तनों की प्रकृति के आधार पर विविधता के अंतर्गत तने की प्रकृति कैसी है, यानी वो तना किस प्रकार से भूमि सतह पर वृद्धि करता है, आगे बढ़ता है, उसके आधार पर पौधों को कई भागों में बांटा गया है, जिनका आज हम आगे विस्तार से अध्ययन करेंगे। दुर्बल तनों की प्रकृति के आधार पर हम सबसे पहले देखते हैं प्रसारी पादप, उसके बाद में विसर्पी पादप, वल्लरी पादप, आरोही पादप, कटहलताएं एवं अधिपादप। अब हम इन सभी पादप वर्गों का बारी बारी से चित्र सहित अध्ययन करते हैं। सबसे पहले है प्रसारी पादप। प्रसारी पादप यानी ऐसे पादप जो कि जमीन की सतह पर फैल फैलते हुए वृद्धि करते हैं। प्रसारी पादप तीन प्रकार के होते हैं। पहला है श्यान अर्थात प्रोस्ट्रेट, यानी ये ऐसे पौधे हैं जिनका तना दुर्बल होता है, जिसके फलस्वरूप ये ऊर्ध्व दिशा में ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, यानी वर्टिकल ग्रोथ नहीं कर पाते हैं और भूमि सतह पर ये भूमि सतह के समांतर फैलते हुए वृद्धि करते हैं। और इस प्रकार के पौधों के अंतर्गत आप देख रहे हैं जो ये पिक्चर, ये है ट्रिबुलस टेरेस्ट्रिस, जिसको हम राजस्थानी भाषा में गोखरू कहते हैं। दूसरा है वो है ऊर्ध्वशीर्षी, यानी ये ऐसे पौधे हैं जो भूमि सतह के समांतर इनकी शाखाएं वृद्धि करती है, लेकिन इन शाखाओं का जो शीर्ष भाग है वो आगे से ऊपर उठा हुआ होता है। जैसा कि आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो आपको इस इमेज के अंदर नजर आएगा। जैसे ये यहाँ देखो, इनका शीर्ष भाग है जो जमीन से ऊपर उठा हुआ है, चिपका हुआ नहीं है, जबकि पीछे से शाखाएं भूमि के समांतर है और चिपकी हुई है, लेकिन शीर्ष भाग आगे से ऊपर उठा हुआ होता है। इसलिए इन पौधों को हम क्या कहते हैं, ऊर्ध्वशीर्षी।
नेक्स्ट इसका प्रसारी पादप के अंतर्गत तीसरा प्रकार है, वह है विसरित पादप। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं डिफ्यूज। तो ये जो पादप है, ये पादप चारों ओर वृद्धि करते हैं। जहां पर ये ग्रोथ होती है उसके बाद उनकी शाखाएं सभी दिशाओं में फैल जाती है। इसके फलस्वरूप ये पादप ऐसे लग रहा है जैसे कोई एक पूरी परिधि में फैला हुआ हुआ है। इसका उदाहरण की हम बात करें तो बोराविया डिफ्यूजा। नेक्स्ट है दुर्बल तनों के अंतर्गत विसर्पी पादप। विसर्पी पादप तीन प्रकार के। पहला है ऊपरी भूस्तारी। ऊपरी भूस्तारी विसर्पी पादप। विसर्पी से मतलब है सरक कर ग्रोथ करने वाले, चलने वाले। यहाँ पर हम देख रहे हैं जो एक आप सब लोगों ने देख रखी है घास, जो हमें हर जगह पर अपने घरों में, उद्यानों में देखने को मिलती है, वो है दूब घास, जिसे हम साइनोडोन डेक्टाइलोन कहते हैं। ये इसका एक उदाहरण है। इस घास के अंदर जो तना होता है वो भूमि सतह के समांतर वृद्धि करता रहता है और तने में जहाँ जहाँ पर भी प्रोसंधियाँ होती है वहाँ से ऊपर की तरफ वायवीय शाखाएं निकलती रहती है और तना आगे से आगे ग्रोथ करता रहता है। इस प्रकार के पादपों को बोलते हैं ऊपरी भूस्तारी। इसके बाद में नेक्स्ट है भूस्तारी। भूस्तारी के अंतर्गत हम स्ट्रॉबेरी को देखते हैं। इसके अंतर्गत आप देखेंगे तो इस जो इसकी शाखाएं हैं जैसे जैसे आगे ग्रोथ करती है, ग्रोथ करने के बाद में जहाँ पर भी जमीन की सतह के संपर्क में आती है वहाँ से फिर अपस्थानिक शाखाएं निकल जाती है और इस प्रकार से वो शाखाएं आगे से आगे बढ़ती रहती है। और तीसरा इसका प्रकार है भूस्तारिका। भूस्तारिका के अंतर्गत अपना जाना माना उदाहरण है वह है आइकोनिया यानी जलकुंभी, जिसे बंगाल के त्रास के नाम से भी जाना जाता है। तीसरी कैटेगरी है वह है वलरी। इसके अंतर्गत आप देख रहे हो ये जो पादप है ये इसके जो तंतु है वो कमज़ोर है, वो ऊपर की तरफ ग्रोथ स्वतः नहीं कर पाते, इनको ऊपर आरोहण करने के लिए किसी न किसी सहारे की जरूरत पड़ती है। जब कभी भी ये इनका इन पौधों का शीर्ष भाग किसी सहारे के संपर्क में आता है, सपोर्ट के, तो वो उसके चारों ओर लिपटते हुए ऊपर की तरफ वृद्धि करते हैं, जिससे प्लांट ऊपर की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्योंकि इनका तना कमजोर होता है, इसलिए ये बिना किसी सहारे के ऊपर आरोहण नहीं कर सकते। लेकिन इसमें इनमें वल्लरी पादपों में आरोहण के लिए कोई विशिष्ट प्रकार की संरचनाएं नहीं पाई जाती है। उदाहरण के रूप में हम देखें तो विग्ना। नेक्स्ट है आरोही पादप। आरोही पादप तीन प्रकार के, प्रतान आरोही, मूल आरोही और अंकुश आरोही। सबसे पहले प्रतान आरोही। प्रतान आरोही पादप तीन प्रकार के कि प्रतान का जो निर्माण हुआ है या प्रतान किसका रूपांतरण है, पादप के किस अंग से प्रतान का रूपांतरण हुआ है। सबसे पहले हम देखते हैं इसके अंतर्गत पर्ण प्रतान आरोही, यानी ऐसे पौधे जिनके अंतर्गत पर्ण का रूपांतरण प्रतान में हो गया है। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं चित्र, वो है उन्हें मटर का, जिसे पाइसम सैटाइवम कहते हैं। तो मटर के पौधों के अंतर्गत अब जो शीर्ष भाग के अंतर्गत पत्तियां होती है, वो पत्तियां प्रतान में बदल जाती है। प्रतान क्या होता है? धागेनुमा संरचनाएं होती है ऐसी, जो कोयल होकर के किसी सहारे को पकड़ लेती है, जिसके फलस्वरूप पादप किसी सहारे के ऊपर आराम से चढ़ जाता है, क्योंकि ये प्रतान क्या करते हैं, सहारे को, सपोर्ट को मजबूती से पकड़ लेते हैं। नेक्स्ट है अनुपर्ण प्रतान आरोही। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको पिक्चर में नजर आ रहा है कि जो जब अपन मटर की बात कर रहे थे वहां पर तो प्रतान पर्ण का रूपांतरण था, लेकिन यहाँ पर अनुपर्ण। अनुपर्ण एक पर्णनुमा छोटी संरचना होती है जो कि पर्ण के अक्ष में पाई जाती है। तो वही अनुपर्ण है जो यहाँ पर किसमें परिवर्तित हो गई है, प्रतान में। तो जो कि आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको देखो ये पर्ण है, पर्ण के पास में एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, इसको बोलते हैं प्रतान। और इस प्रतान का फॉर्म अनुपर्ण से हुआ है, इसलिए इसको बोलते हैं अनुपर्ण प्रतान आरोही पादप, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। और इसका उदाहरण है स्माइलेक्स।
और तीसरा जो कैटेगरी है वो है पर्णवृंत प्रतान आरोही। यहाँ पर जो प्रतान का रूपांतर प्रतान का जो रूपांतरण हुआ किससे हुआ है? पर्णवृंत से, यानी पत्ती के वृंत भाग से है जो प्रतान का निर्माण हुआ है। ऐसे कह सकते हैं कि ये प्लांट जब वृद्धि करता है तो इसकी जो पत्तियाँ होती है वो किसी सहारे के संपर्क में आती है तो वो उसके चारों ओर लिपट जाती है, जिससे इसका पीटियोल जो पर्णवृंत है वो प्रतान का कार्य करता है। और इसका जो उदाहरण है वो है क्लिमेटिस। और यहाँ पर आप पीटियोल को देख रहे हैं जो प्रतान के रूप में कार्य कर रहे हैं। नेक्स्ट है मूल आरोही। और जैसा कि नाम से पता पड़ रहा है कि आरोही पादप है, लेकिन उनके अंदर सहायक अंग के रूप में कौन कार्य कर रही है? मूल। यानी मूल है जो उनको सहारा प्रदान कर रही है अन्य सहारों पर आरोहण करने के लिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो पान है, इसकी जो बेल है ऊपर की तरफ़ चढ़ रही सहारे पर, और इनके अंतर्गत आप देख रहे हैं ये आपको रूट दिखाई दे रही है, जो कि इसको इस सहारे को मजबूती से पकड़ने में सहायता करती है। ये मूल है जो कैसी है? अपस्थानिक मूल है, जिनका कार्य आरोहण में सहायता करना है। नेक्स्ट, आप सभी लोगों ने प्लांट घरों में देखा होगा, जिसे हम मनी प्लांट कहते हैं, को वैज्ञानिक भाषा में पोथोस कहते हैं, के अंदर भी अपस्थानिक मूल्य विकसित होती है, जो कि पौधे के आरोहण में सहायता करती है। और नेक्स्ट है अंकुश आरोही, यानी इस प्रकार के पौधों में आरोहण करने के लिए अंकुश पाए जाते हैं, हुकनुमा स्ट्रक्चर। ये अंकुश नुमा जो संरचना पाई जाती है उसका जाना माना उदाहरण आप सभी लोगों से परिचित है, वो है हमारा बोगेनवेलिया, जो हमें घरों में और आसपास के क्षेत्र में सजावटी पौधों के रूप में देखने को मिलता है, जिसमें रंग कई तरह के रंग बिरंगे फूल देखने को मिलते हैं। इन पौधों के अंतर्गत अर्थात बोगनवेलिया में हुक नुमा संरचना पाई जाती है, जो हुक है जो किसी सहारे के अंतर्गत फंस जाता है और पौधा है जो आगे की ओर ऊपर की तरफ़ वृद्धि करता है। ये जो आप देख रहे हो, एक हुक नुमा संरचना। ये हुक क्या करता है, किसी सहारे के अंतर्गत फंस जाता है और बाद में पौधा जो उस सहारे पर आरोहण करता है। कठलताएँ। कठलताएँ ऐसे पादप हैं जो दुर्बल प्रकृति के होते हैं, लेकिन जो इनका तना होता है वो काष्ठी होता है, लेकिन इस तना के अंतर्गत मृदुतक की मात्रा अधिक होती है और काष्ठी तत्वों की मात्रा कम होती है, इसलिए तना सीधा बिना किसी सहारे के ग्रोथ नहीं कर पाता है। कठलताएँ ज़्यादातर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट अर्थात उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों वाले क्षेत्रों में अधिक देखने को मिलती है और इसका जो प्रचलित उदाहरण है वो है टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया, जिसे हम नीम ग्लोए कहते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो ये कोई एक प्लांट है, उस प्लांट के ऊपर है जो ये टीनोस्पोरा का प्लांट है जो आरोहण कर रहा है। और अंतिम जो कैटेगरी है दुर्बल तनों के पादपों के अंतर्गत वो है अधिपादप। अधिपादप से हमारा तात्पर्य है ऐसे पादप जो दूसरे अन्य पादपों के ऊपर उगते हैं अर्थात वृद्धि करते हैं। और अधिपादप के रूप में ज़्यादातर हम देखते हैं कि ऐसे पादप ऑर्किड्स होते हैं और ऑर्किड्स के अंतर्गत हम यहाँ पर जो एग्जाम्पल देख रहे हैं वो वेंडा का। ऑर्किड्स दूसरे पादपों पर जब उगते हैं तो अन्य पादपों को वो सिर्फ है जो आवास के रूप में प्रयुक्त करते हैं। आप पीछे की तरफ एक बड़ा प्लांट देख रहे हैं, उस प्लांट के ऊपर है जो ये हमारा ऑर्किड्स ग्रोथ कर रहा है। तो ऑर्किड्स यहाँ पर एक स्पेस पैरासाइट के रूप में है, उसका उस पौधे पर जिस पर वो उगता है, वृद्धि करता है, उससे कोई उसका इंटरनल कनेक्शन नहीं होता है, यानी वो अपना भोजन स्वयं बनाता है, उसे कुछ भी नहीं लेता, सिर्फ है उसको है जो एक स्पेस के रूप में प्रयुक्त करता है। और इन पौधों के अंतर्गत दो प्रकार की जड़ें होती है, एक जड़ें सामान्य जड़ें होती है जो अवशोषण का काम करती है, जल वगैरह का, या फिर भूमि से अपना संपर्क बनाए रखती है। दूसरी जड़ें जो आप यहाँ पर इस डायग्राम में देख रहे हैं, जो आपको लटकती हुई नज़र आ रही है, इनको एरियल रूट्स बोलते हैं या आर्द्रता ग्राही मूलें। इन आर्द्रता ग्राही मूलों में एक विशिष्ट प्रकार का ऊतक, वेलामेन ऊतक पाया जाता है, जिसके अंदर ये क्षमता होती है कि वातावरण में उपलब्ध नमी को वो सोख सके, जिसके फलस्वरूप ये पौधा अपनी जल की आवश्यकता को पूर्ण कर लेता है। धन्यवाद।